बाबा के मैन पूरी वाले आश्रम की तस्वीर देखकर देश हैरान रह गया ये नारायन साकार हरी का वो पहला पाता लोक है जहां हात्रस हाथसे के बाद उसे पुलिस सबसे पहले ढूंड ने पहुची थी तस्वीर देखिए जो आश्रम नहीं बलकि एक सफेद आलिशान महल जैसा दिख रहा है चमचमाता हुआ दर्वाजा ऐसा कि मानों उस पर सोने का पानी चड़ाया हुआ हूँ ABP News संबाद दाता रविकांत मैंनपुरी में मौझूद थे और बाबा के मैंनपुरी वाले पाता लोक की हर तस्वीर दिखा रहे थे हर आकार के होडिंग यहां पर यह एक इस तरीके के कई सारे होडिंग्स हैं एक के बाद एक यहां पर लगे हुए हैं और यहां पर जो बाबा के कारकमों का आयोजन होता है उसके लिए यहां पर यह बास बल्लिया भी रखी हुई है ये वो backup room है जिसे store room की तरगे से भी इस्तेमाल किया जाता है और जो manpower है उसको यहाँ पर रुकाने के लिए भी इस्तेमाल होता है और यहाँ पर उनके कारक्रमों से सम्मंधित मीटिंगें भी होती हैं जो उनके कर्मचारी आपस में करते हैं बाबा का दूसरा पाता लोग उत्तरप्रदेश के कासगंज में मौझूद ये नारायन साकार हरी का दूसरा पाता लोग है कि कासगंज का वो गाउं है जहां बाबा बनने से पहले सूरजपाल जाटव पुराने मकान में रहा करता था अर अब उसी गाउं में सफेद महल बना लिया है जहां भले ही गेट पर ताला लटका हो लेकिन सेवादार हडशिफ्ट में पहरेदारी के लिए सैनाद रहते हैं यहीं पर बाबा का आवास हुआ करता है और यह है आप सेवादार हैं पर जी नारान साका ही परमाप में सेवादार भईया अच्छा तो आप पीछे रह रहे हैं यह लाल रंग की पट्टी है इसके पीछे रहकर के बात करनी हमसे कह रहे हैं इस पट्टी के पीछे रहे हैं कब परमात्मा जी ने दिये हर सेवादार बाबा को परमात्मा कह रहा था और सम्मोहन का असर ऐसा कि वो बाबा पर होने बाला एक सवाल भी नहीं सुन सकता यहां भी साफ लिखा था वीडियो ग्राफी तो क्या वीडियो कॉल तक की इजासत नहीं है